किसान भाईयों अगर आप 10 बैग से मश्रूम उत्पादन शुरू करना चाहते हैं तो आपको कुछ जरूरी सामगरी जुटानी होगी तो आईए सामगरी और उनकी लागत पर गौर करते हैं भूसा 20 किलो लागत 80 रुपए स्पॉन यानि बीट 2 किलो लागत 160 रुपए पीपी पॉलेथीन 10 लागत 10 रुपए रबड दो पैकेट लागत 5 रुपए स्रम लागत 150 रुपए विविद खर्च 100 रुपए तो कुल लागत तकरीबन 500 रुपए इस तरह से आप महज 500 रुपए में मश्रुम की खेती शुरू कर सकते हैं दस बैग से आपको कम से कम 20 किलो मश्रुम प्राप्थ होगा जिसे बेच कर आप 2000 रुपए कमा सकते हैं आपको बता दे कि आप डेड़ माह के दर्मियान तीन बार मश्रुम की तुड़ाई कर सकते हैं मश्रुम की खेती करने वाली स्वरोजगारी महिलाएं अपने नजदी की किर्शी विज्ञान के इंदर जाकर मश्रुम से तरह तरह के उत्पाद जैसे अचार, बड़ी, पापड, सूप का पाउडर इत्यादी बनाने का प्रसिक्षन भी ले सकती हैं इसके अलाबा आप अपने अहार के लिए भी मश्रुम से कई तरह के लजीज, वेंजन बना सकते हैं जैसे मश्रुम की सबजी, मश्रुम के पकोड़े इत्यादी तो प्रोटीन युक्त मश्रूम हमारे जायके का स्वाद तो बढ़ाता ही है पर इसमें क्यालरी की मात्रा कम होने के कारण ये मोटापा भी नहीं आने देता तब ही तो मश्रूम उत्पादन आपकी जेब और सेहत दोनों के लिए फाइदे मंद है तो किसान भाईयों आपने देखा कि किस तरह से आप थोड़ी सी पूंजी लगाकर अपने घर के अंदर ही मश्रूम उत्पादन कर सकते हैं और दे सकते हैं अपने पूरे परिवार को एक मजबूत आधार वो कहते हैं ना कि शुब काम में देर क्यों तो शुरुवात तो कहीं से भी की जा सकती है अगर आप प्रस्रिक्षन लेना भी चाहें तो आप बिहार कृष्व विश्विदालाय सब और आकर वज्ञानिकों से सीधे संपर कर सकते हैं